गुड मॉर्निंग एवरीवन, जय श्री कृष्णा। मैं अभिलाषा, Indian flavours में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फ्रेंड्स आपके लिए लेके आई हूँ माता रानी का प्रसाद यानी कि halwa chole की रेसिपी। आप भी इस तरह चने बनाएं, हलवा बनाएं और माता रानी को भोग लगाएं। सच में फ्रेंड्स इतना टेस्टी बनता है कि जो कन्या आपके घर आएंगी वो भी खा के बोलेंगी कि आंटी बहुत अच्छा बना है सच में। और अपने घर जाके बोलेंगी कि मम्मी, गोलू की मम्मी ने जैसे बनाया था ना चने और हलवा, आप भी ऐसे ही बनाएं। उन्होंने सच में बहुत अच्छा बनाया था। तो आप भी फ्रेंड्स ऐसे बनाएं, ये बहुत टेस्टी होता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है हलवा और चने यानी कि माता रानी का प्रसाद। और आप सभी को दुर्गा अष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम halwa chole बनाने जा रहे हैं यानी कि माता का प्रसाद बनाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम chole बना लेते हैं। चने बनाने के लिए हमने लिए हैं काले वाले चने जो होते हैं, यही माता का भोग लगता है इसी चने से। इनको हमने ओवरनाइट पानी में सोक कर लिया था और सुबह तीन से चार सीटी हमने इसके अंदर लगा ली है। और देखिए, और इसका पानी जो है वो हमने निकाल दिया है और ये एकदम पक गए हैं। देखिए, इनको हम ऐसे दबा के देखेंगे तो ये दब रहा है, इसका मतलब है कि हमारे चने पक चुके हैं। तड़के के लिए हमने लिया है हरी मिर्च ऐसे लंबी कटी हुई, आधा चम्मच जीरा, सूखी वाली लाल मिर्च जो होती है वो ली है, और लिया है करी पत्ता। गार्निश के लिए मैंने लिया है हरा धनिया। इनको हम बाद में बारीक काट के हरे धनिया से गार्निश करेंगे। और तड़का लगाने के लिए तेल। तो चलिए बनाते हैं अपने चने। चने बनाने के लिए हमने गैस के ऊपर एक फ्राई पैन रखा है। इसके अंदर डाल देते हैं दो चम्मच तेल और तेल को गर्म होने देते हैं। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। इसके अंदर डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा। जीरे को तड़कने देते हैं। जीरा हमारा भुन गया है। इसके अंदर हम डाल देंगे दो लाल मिर्च सूखी वाली, इसको भी भून लेते हैं तेल के अंदर। हमने ये दो हरी मिर्च ली है और लंबा लंबा काट लिया है, इनको भी भून लेते हैं। हरी मिर्च हमारी भुन गई है। अब इसके अंदर हम अपने कड़ी पत्ते डाल देते हैं। हमने दो टहनी ली है कड़ी पत्ते की, डाल देते हैं। कड़ी पत्ता भी हमारा अच्छे से भुन गया है। अब इसके अंदर हम अपने उबले हुए चने जो थे वे डाल देते हैं और चनों को भी भून लेते हैं। दो मिनट हमने चने को भून लिया है। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर हम कम ही डालेंगे क्योंकि हमने इसके अंदर हरी मिर्च का भी इस्तेमाल किया है और सूखी वाली लाल मिर्च भी डाली है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। स्वाद के अनुसार नमक। नमक हम कम ही डालेंगे क्योंकि हमने बॉईल करते हुए भी इसके अंदर नमक डाला है। और भून लेते हैं अच्छे से।
मसाला हमने अपने चने के अंदर मिला दिया है। अब इसको हम दो मिनट ढक्कन लगा के रख देते हैं। दो मिनट हो गया है, एक बार चेक कर लेते हैं अपने चने को। देखिए चने हमारे रेडी हैं और देखिए हमारे चने के ऊपर हर मसाले का अच्छे से कोटिंग हो गई है। गैस को बंद कर देते हैं और एक बाउल में निकाल लेते हैं। चने हमारे रेडी हैं, इनको हम गार्निश कर देते हैं थोड़े से हरे धनिए से। और लीजिए फ्रेंड्स, चने हमारे रेडी हैं। अब हम हलवा बना लेते हैं। हलवे का सामान भी हमारा रेडी है और फटाफट हमारा हलवा भी बनके तैयार हो जाएगा। हलवा बनाने के लिए हमने लिया है एक कटोरी सूजी। हम सूजी का हलवा बनाएंगे क्योंकि सूजी का हलवा ही माता का भोग लगता है और ये बहुत टेस्टी बनता है, बहुत दानेदार इसका टेक्सचर होता है। तो जितनी हमने सूजी ली है उतनी हम लेंगे चीनी और हमने ये केसर वाला दूध लिया है, ये ऑप्शनल है। और हमने काजू लिए हैं बारीक कटे हुए और घी। तो चलिए बनाते हैं अपना सूजी का हलवा। सूजी का हलवा बनाने के लिए हमने गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई के अंदर हम डाल देते हैं चार चम्मच घी। हलवा जो होता है वो घी में ही ज़्यादा अच्छा बनता है और माता का प्रसाद बनाने के लिए आप घी की कंजूसी ना करें, अच्छे से घी डालें। घी के अंदर हम काजू को फ्राई करके निकाल लेते हैं। बस हल्का सा ही फ्राई करेंगे। आपके पास जो ड्राई फ्रूट्स है वो आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ काजू का इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो काजू, बादाम, किशमिश कुछ भी इसके अंदर डाल सकते हैं। काजू हमारे भुन गए हैं, इनको हम निकाल लेते हैं। काजू को हमने घी में से निकाल लिया है। अब इसके अंदर हम सूजी है इसको भून लेते हैं। हमने एक कटोरी सूजी ली है। आप चाहो तो इसके अंदर आधा सूजी और आधा आटा भी ले सकते हैं। भून लेते हैं सूजी को। सूजी को हम मीडियम फ्लेम पे और अच्छे से ब्राउन होने तक हम इसको भूनेंगे, जब तक कि हमारी सूजी का कलर अच्छे से ब्राउन ना हो जाए और इसके अंदर से धीमी धीमी खुशबू ना आने लगे, तब तक हम सूजी को भून लेते हैं। देखिए हमारी सूजी कितने अच्छे से भुन गई है। कलर देखिए कितना अच्छा आया है, इसका ब्राउन कलर आ गया है। इससे ज़्यादा हम नहीं भूनेंगे क्योंकि इससे ज़्यादा अगर हमने भून दिया तो सूजी का जो टेस्ट है वो कड़वा हो जाएगा। बस इसी स्टेज तक हमको सूजी को भूनना है। गैस की फ्लेम को हम स्लो कर देंगे और इसके अंदर हम डाल देते हैं पानी। पानी ये हमने रूम टेम्परेचर लिया है, डाल देते हैं।
अभी आपको सूजी में पानी ज़्यादा दिख रहा होगा, लेकिन सूजी जो है पानी को अब्जॉर्ब ज़्यादा करती है। तो धीरे धीरे जैसे हम चलाते जाएंगे ये सारा पानी सूजी अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेगी। देखिए कितना सुंदर कलर आया है और कितना दानेदार है। देखिए हमारे सूजी ने सारा का सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसके अंदर हम चीनी डाल देते हैं। चीनी जितनी हमने सूजी ली थी उतनी ही हम चीनी का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहो तो इसके अंदर कम भी कर सकते हैं और चीनी की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। मिला लेते हैं अच्छे से। चीनी डालने के बाद चीनी मेल्ट होगी और ये फिर से लिक्विड ही हो जाएगा, तो डरने की बात नहीं है। चार से पाँच मिनट और भूनेंगे तो ये टाइट हो जाएगा। और अब हम इसको जब तक भूनेंगे जब तक कि हलवा अपना घी रिलीज़ ना कर दे, जब तक हम इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनते रहेंगे। देखिए हमारा हलवा रेडी है। हलवे ने पूरे चीनी को भी एब्जॉर्ब कर लिया है। और देखिए जैसे हम चला रहे हैं वैसे वैसे कढ़ाई में हलवा भी घूम रहा है। इसका मतलब यह है कि सूजी ने घी को रिलीज़ कर दिया है और देखिए कढ़ाई को छोड़ दिया है। जैसे हम ऐसे चलाएंगे तो नीचे से ये चिपक रहा नहीं है। इसका मतलब है कि हमारा हलवा रेडी है। इसके अंदर हम डाल देते हैं काजू जो हमने तेल में फ्राई किया था और मिला लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स हलवा हमारा रेडी है और ये अच्छे से पक चुका है। देखिए कितना अच्छा दानेदार हमारा हलवा बन के तैयार हुआ है। और सॉरी फ्रेंड्स, जब मैंने इसके अंदर केसर वाला दूध डाला उस समय मेरा फ़ोन बंद हो गया था, तो वो मैं आपको दिखा नहीं पाई, लेकिन मैंने वो डाल दिया है। देखिए कटोरी हमने वो हमने इसके अंदर डाल दिया है, लेकिन उस समय क्या हुआ कि हमारा फ़ोन बंद हो गया था, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पाई। तो अब हमारा हलवा जो है रेडी है। अब हम इसको बाउल में निकाल लेते हैं और गैस को बंद कर देते हैं। लीजिए फ्रेंड्स हमारा प्रसाद रेडी है, सूजी का हलवा और चने। अब हम इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं। लीजिए फ्रेंड्स रेडी है हमारा माता का प्रसाद, हलवा और चने। तो फ्रेंड्स आप भी अब की बार माता रानी को मेरे वाली रेसिपी बना के माता को भोग लगाएं, माता रानी ज़रूर प्रसन्न होगी। और ये सच में फ्रेंड्स बहुत टेस्टी बनता है। कन्या भी ये खा के बहुत प्रसन्न होंगी और माता रानी भी बहुत खुश होंगी हमारा वाला प्रसाद खाकर। आप भी फ्रेंड्स ऐसे चने बनाएं, ये बहुत टेस्टी होते हैं। और फ्रेंड्स हम जो है इस चने को हलवे में मिला के खाते हैं, यानी मिक्स करके खाते हैं। आप भी ऐसे खा के ज़रूर देखिए, I am sure कि आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।